नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम अपने चैप्टर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्नों को हल करेंगे। और यहाँ पर इस प्रश्न में दिया गया है कि किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है। बिंब को लेंस से कितनी दूरी पर रखें कि इसके द्वारा बिंब का लेंस से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर प्रतिबिंब बने। लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन भी ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, जो कुछ भी कहा जा रहा है, इसे हम एक चित्र के माध्यम से समझेंगे। और चित्र में यहाँ कुछ इस प्रकार से दर्शाया गया है। देखिए, यहाँ पर एक अवतल लेंस है। इस लेंस के सामने एक वस्तु ए बी रखा हुआ है और इस लेंस के द्वारा प्रतिबिंब का निर्माण किया जा रहा है। देखिए, यहाँ पर ए डैश बी डैश है और इस वस्तु का प्रतिबिंब यहाँ पर निर्मित हो रहा है। अब यहाँ पर जो कुछ भी कहा जा रहा है उसे हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कहा जा रहा है कि किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर जो एफ़ की वैल्यू है, इसका मान हो जाएगा माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, यानी फोकस दूरी हो जाएगी माइनस पंद्रह सेंटीमीटर। और आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि यहाँ पर हमने फोकस दूरी को माइनस में क्यों लिखा है? तो देखिए, दूरियों को हम कहाँ से मापते हैं? प्रकाशिक केंद्र से मापते हैं, यानी ओ बिंदु से मापते हैं। तो अगर दूरियों को मापने के लिए हम प्रकाश के किरण के विपरीत दिशा में चलेंगे तो दूरियाँ ऋणात्मक में हो जाएँगी। तो यहाँ पर देखिए, फोकस दूरी को मापने के लिए हम क्या करेंगे? ओ बिंदु से लेकर के F1 बिंदु के बीच की दूरी को हम माप लेंगे तो यही हो जाएगी फोकस दूरी। तो यहाँ पर फोकस दूरी का मान ऋणात्मक में है। अब यहाँ पर देखिए, बिंब को लेंस से कितनी दूरी पर रखें, यानी कहा जा रहा है कि जो बिंब है, बिंब मतलब वस्तु है, तो हमें यहाँ पर वस्तु की दूरी को कैलकुलेट करना है, यानी यू की दूरी को ज्ञात करना है। अब यहाँ पर देखिए, इसके द्वारा बिंब का लेंस से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर प्रतिबिंब बने, यानी यहाँ पर जो प्रतिबिंब का निर्माण हो रहा है उसकी दूरी दी गई है। देखिए यहाँ पर प्रकाशिक केंद्र है, तो प्रकाशिक केंद्र से इस प्रतिबिंब के बीच की दूरी दी गई है और इसे हम स्मॉल we से व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर स्मॉल we की वैल्यू दी गई है 10 सेंटीमीटर, तो इसकी वैल्यू भी ऋणात्मक में होगी, यानी माइनस दस सेंटीमीटर लिखेंगे।
अब यहाँ पर देखिए हमें कैलकुलेट क्या करना है, तो यहाँ पर हमें u की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। अब इसकी वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए इसके लिए फार्मूला होता है one upon F is equal to one upon V minus one upon U, और इसी फार्मूले की सहायता से हम यहाँ पर u की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, यानी ये जान लेंगे कि यहाँ पर प्रकाशिक केंद्र से वस्तु कितनी दूरी पर है। तो देखिए यहाँ पर हमें u की वैल्यू को ज्ञात करना है, तो u के टर्म को हम एक तरफ करेंगे और बाकी सभी टर्म को हम दूसरी तरफ लेकर के जाएंगे। तो u को हम बराबर के इस तरफ लेकर के जाएंगे और f को हम बराबर के इस तरफ ले आएंगे। तो यहां से वैल्यू हो जाएगी one upon u is equal to one upon v minus one upon f. अब यहां पर इस फार्मूले में हम सभी मान को पुट करेंगे। तो यहां से देखिए v की वैल्यू कितनी है, इसका मान है माइनस दस सेंटीमीटर, तो यहां से वैल्यू हो जाएगी माइनस एक बटे दस माइनस। अब यहां पर देखिए f की वैल्यू कितनी है, तो इसका मान है माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, तो यहां पर हम लिखेंगे माइनस एक बटे पंद्रह। अब यहां पर देखिए यहां पर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहां से वन अपॉन यू की वैल्यू हो जाएगी minus one upon ten plus one upon fifteen. अब यहां पर देखिए इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहां से वैल्यू हो जाएगी one upon U is equal to one upon fifteen minus one upon ten. अब यहां पर देखिए यहां पर हम पंद्रह और दस का लासा ज्ञात करेंगे, तो यहां पर जब हम पंद्रह और दस का लासा ज्ञात करेंगे तो इसका मान हो जाएगा तीस। अब यहां पर देखिए पंद्रह दूना तीस और दस तिया तीस, और ये हो जाएगी वन अपॉन यू की वैल्यू। अब यहां से देखिए यहां से वन अपॉन यू की वैल्यू हो जाएगी माइनस एक बटे तीस, और यहां से u की वैल्यू हो जाएगी माइनस तीस, और यहाँ का इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक सेंटीमीटर में होगा, क्योंकि सभी दूरियां सेंटीमीटर में होंगी, तो इसका भी मात्रक सेंटीमीटर में ही प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो लेंस का प्रकाशिक केंद्र है, प्रकाशिक केंद्र का मतलब जो ओ बिंदु है, इस ओ बिंदु से जो वस्तु रखा होगा वह 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा होगा। अब यहाँ पर देखिए अभी हमारा प्रश्न हल नहीं हुआ है, अभी हमें ये ज्ञात करना है कि लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन भी ज्ञात कीजिए। तो आवर्धन को हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो इसके लिए फार्मूला होता है m is equal to प्रतिबिंब की ऊंचाई अपॉन वस्तु की ऊंचाई, यानी प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई। प्रतिबिंब क्या है, यहाँ पर है, इसकी ऊंचाई को हम h डैश से व्यक्त कर देंगे, और यहाँ पर आपका वस्तु रखा हुआ है, इसकी ऊंचाई को हम h से व्यक्त कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए अगर हमें यहाँ पर प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाइयां ना ज्ञात हो तो हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर हम आवर्धन को ज्ञात करने के लिए इनकी दूरियों को ज्ञात करेंगे, यानी यहाँ पर जो प्रतिबिंब की दूरी है बटे वस्तु की दूरी है, इसकी दूरी को ज्ञात करेंगे। तो यहाँ से आवर्धन के लिए नया फार्मूला हो जाएगा m is equal to v upon u। अब यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे, तो चलिए हम पुट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए v की वैल्यू कितनी है, इसका मान है माइनस दस सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस दस बटे u की वैल्यू कितनी है, तो u का मान अभी आपने कैलकुलेट किया है माइनस तीस सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस तीस। अब यहाँ पर देखिए माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, और यहाँ से m की वैल्यू हो जाएगी एक बटे तीन, या यहाँ पर अगर हम एक में तीन से भाग देंगे तो इसका मान हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री थ्री।
तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने इसके आवर्धन को भी कैलकुलेट कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर प्रश्न में दिया गया है कि किसी ऑटोमोबाइल में पीछे का दृश्य देखने के लिए उपयोग होने वाले उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या तीन मीटर है। यदि एक बस इस दर्पण से पाँच मीटर की दूरी पर स्थित है तो प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति तथा साइज़ ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर जो कुछ भी कहा जा रहा है, इसे हम एक चित्र के माध्यम से समझेंगे और चित्र में यहाँ पर स्थिति को कुछ इस प्रकार से दर्शाया गया है। देखिए, यहाँ पर एक उत्तल दर्पण है। इस उत्तल दर्पण के सामने यहाँ पर एक बस स्थित है, यानी बस खड़ी है। अब यहाँ पर ये जो बस होगी, यह इस दर्पण के लिए वस्तु का कार्य करेगी। अब आपको मालूम है कि अगर कोई वस्तु किसी दर्पण के सामने स्थित हो तो इस दर्पण के द्वारा इस वस्तु के प्रतिबिंब का निर्माण किया जाएगा और यहाँ पर ए डैश बी डैश इसका प्रतिबिंब बन रहा है। अब यहाँ पर देखिए प्रश्न में क्या क्या कहा जा रहा है, इसे सबसे पहले हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि किसी ऑटोमोबाइल में पीछे का दृश्य देखने के लिए उपयोग होने वाले उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या तीन मीटर है, यानी यहाँ पर आर की वैल्यू दी गई है और इसका मान है तीन मीटर। अब यहाँ पर देखिए वक्रता त्रिज्या को हम मापेंगे कैसे? तो P बिंदु से, यानी दर्पण के ध्रुव से यहाँ पर जो C बिंदु दिया हुआ है, इसी के बीच की दूरी को ज्ञात करेंगे तो यही हो जाएगी वक्रता त्रिज्या। अब यहाँ पर देखिए और क्या कहा जा रहा है? तो कहा जा रहा है कि यदि एक बस इस दर्पण से पाँच मीटर की दूरी पर स्थित है, यानी यहाँ पर देखिए ये दर्पण है और दर्पण से पाँच मीटर की दूरी पर ये बस स्थित है, तो यहाँ पर देखिए बस को हम क्या मानेंगे? ये जो बस होगा इस दर्पण के लिए वस्तु का कार्य करेगा। अब वस्तु की दूरी को हम कैसे मापेंगे? दर्पण के ध्रुव से मापेंगे और इसे हम स्मॉल यू से व्यक्त करेंगे। तो यहाँ पर स्मॉल यू की वैल्यू हो जाएगी माइनस पाँच मीटर। अब आप सोच रहे होंगे कि हमने माइनस में क्यों लिखा? तो देखिए दूरियों को मापने के लिए हम दर्पण के ध्रुव से मापते हैं और जब हम प्रकाश के किरण के विपरीत दिशा में चलेंगे तो सभी दूरियाँ ऋणात्मक में होंगी। तो इसी के कारण यहाँ पर हमने माइनस का चिन्ह लगा दिया। अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है? तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए, प्रकृति ज्ञात कीजिए तथा साइज़ ज्ञात कीजिए। यानी यहाँ पर हमें v की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। अब यहाँ पर देखिए v की वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमें f की वैल्यू नहीं ज्ञात है। तो सबसे पहले हम f की वैल्यू को ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर f की वैल्यू को हम कैसे ज्ञात करेंगे? देखिए इसके लिए फार्मूला होता है f is equal to R by two. F क्या है? F यहाँ पर फोकस दूरी है, यानी यहाँ पर दर्पण के ध्रुव से अगर हम F बिंदु के बीच की दूरी को ज्ञात करें तो इसी को हम कहते हैं फोकस दूरी। अब जो फोकस दूरी होती है वह वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, यानी F का मान आर बाई टू के बराबर होता है। अब यहाँ पर देखिए आर की वैल्यू क्या है, तो इसका मान है तीन मीटर। तो यहाँ पर हम तीन बटे दो लिख देंगे और ये हो जाएगी एफ की वैल्यू। तो इस प्रकार से यहाँ से हम लिख सकते हैं कि जो एफ की वैल्यू होगी इसका मान हो जाएगा एक दशमलव पाँच मीटर।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें u की वैल्यू ज्ञात है और f की वैल्यू ज्ञात है, तो यहाँ पर हम v की वैल्यू को ज्ञात कर सकते हैं। कैसे ज्ञात करेंगे? इसके लिए हम दर्पण का फार्मूला लगाएंगे और दर्पण का फार्मूला होता है one upon F is equal to one upon V plus one upon U. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें v की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, तो u के टर्म को हम इधर लेकर के आएंगे, तो यहाँ से वन अपॉन v की वैल्यू हो जाएगी one upon v is equal to one upon F minus one upon U. अब यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे, तो चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ से वन अपॉन वी की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वन अपॉन एफ दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखिए एफ की वैल्यू कितनी है, इसका मान है तीन बटे दो। तो यहाँ से अगर हम वन अपॉन एफ की वैल्यू को ज्ञात करें तो इसका मान कितना होगा, इसका मान हो जाएगा दो बटे तीन। तो यहाँ पर हम वन अपॉन एफ की जगह पर लिखेंगे दो बटे तीन माइनस, अब यहाँ पर u की वैल्यू कितनी है, तो u का मान दिया हुआ है माइनस पांच मीटर, तो यहाँ पर माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तो वन अपॉन यू की वैल्यू हो जाएगी एक बटे पांच। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इस टर्म को सॉल्व करेंगे, तो जब हम इस टर्म को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हम तीन और पांच का लासा लेंगे, तो यहाँ पर जब हम तीन और पांच का लासा लेंगे तो इसका मान हो जाएगा पंद्रह। अब यहाँ पर देखिए तीन पचे पंद्रह और दो पंचे दस, और यहाँ पर पांच दिया पंद्रह, और ये हो जाएगी वन अपॉन वी की वैल्यू। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से अगर हम v की वैल्यू को ज्ञात करेंगे तो इसका मान हो जाएगा पंद्रह बटे तेरह। अब यहाँ पर हमें v का मान ज्ञात करना हो तो हम पंद्रह में तेरह से भाग देंगे, तो यहाँ पर देखिए जब हम पंद्रह में तेरह से भाग देंगे तो यहाँ से v की वैल्यू हो जाएगी एक दशमलव एक पांच मीटर। अब आप सोच करके बताइए कि यहाँ पर जो दूरी ज्ञात हुई है यह धनात्मक में होगी या ऋणात्मक में होगी। तो यहाँ पर देखिए, अगर हम प्रकाशिक केंद्र से दूरियों को मापते हैं और जब प्रकाश की किरण की दिशा में चलेंगे तो दूरियां धनात्मक में होंगी। तो यहाँ पर जो प्रतिबिंब निर्मित हुआ है, प्रतिबिंब की दूरी जब हम P बिंदु से ज्ञात करेंगे तो ये जो दूरी होगी यही हो जाएगी v की दूरी और ये धनात्मक में होगी। अब यहाँ पर अभी हमारा प्रश्न हल नहीं हुआ है, यहाँ पर यह पूछा जा रहा है कि प्रतिबिंब की प्रकृति ज्ञात कीजिए। तो प्रतिबिंब किस प्रकार का निर्मित हो रहा है, देखिए यहाँ पर आपका उत्तल दर्पण है और जो प्रतिबिंब निर्मित हो रहा है वह दर्पण के पीछे निर्मित हो रहा है और यहाँ पर आभासी रूप से निर्मित हो रहा है, क्योंकि जो प्रकाश की किरणें हैं वह आभासी रूप से मिल रही हैं। तो निर्मित होने वाला जो प्रतिबिंब होगा वह एक आभासी प्रतिबिंब होगा। अब यहाँ पर देखिए, वस, जो वस्तु है वह इतना बड़ा है और जो प्रतिबिंब है वह इतना छोटा है, तो निर्मित होने वाला जो प्रतिबिंब होगा वह वस्तु से छोटा होगा। तो यहाँ पर जो प्रतिबिंब की प्रकृति होगी वह आभासी होगी और वस्तु से छोटी होगी। अब यहाँ पर देखिए, अभी हमें कुछ और भी ज्ञात करना है। हमें क्या ज्ञात करना है, प्रतिबिंब की साइज को ज्ञात करना है। तो साइज को हम कैसे ज्ञात करेंगे, इसके लिए हम आवर्धन ज्ञात करेंगे, यानी यहाँ पर इसका आवर्धन हम ज्ञात करेंगे कि प्रतिबिंब का आवर्धन क्या होगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अभी भी हमारा प्रश्न हल नहीं हुआ है। अभी हमें प्रतिबिंब की साइज को ज्ञात करना है कि इसकी साइज क्या होगी। तो इसकी साइज को ज्ञात करने के लिए हम यहाँ पर इसके आवर्धन को ज्ञात करेंगे।
और आवर्धन के लिए फार्मूला होता है m is equal to minus V upon U और इसी फार्मूले की सहायता से हम आवर्धन को ज्ञात करेंगे। अब यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए v की वैल्यू कितनी है, इसका मान है एक दशमलव एक पांच मीटर। तो यहाँ से हम वैल्यू लिखेंगे माइनस एक दशमलव एक पांच बटे u की वैल्यू कितनी होगी, इसका मान हो जाएगा माइनस पांच मीटर। तो यहाँ पर हम बटे में माइनस पांच लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगा और एक दशमलव एक पांच में जब हम पांच से भाग देंगे तो यहाँ से m की वैल्यू हो जाएगी m is equal to zero point two three. तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने इसके आवर्धन को भी ज्ञात कर लिया, यानी जो निर्मित होने वाला प्रतिबिंब है इसकी साइज को भी ज्ञात कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर दिया गया है कि कोई सात सेंटीमीटर साइज का बिंब, बिंब मतलब वस्तु, किसी 18 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण से 27 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है। दर्पण से कितनी दूरी पर किसी पर्दे को रखा जाए कि स्पष्ट प्रतिबिंब प्राप्त हो। प्रतिबिंब की प्रकृति तथा साइज ज्ञात कीजिए, यानी यहाँ पर हमें इसे भी कैलकुलेट करना है। तो कि यहाँ पे क्या क्या चीजें दी गई हैं सबसे पहले हम उसे नोट करेंगे। तो यहाँ पर क्या दिया गया है, कोई सात सेंटीमीटर साइज का बिंब, यानी यहाँ पर वस्तु की ऊंचाई दी गई है और वस्तु की ऊंचाई को हम एच ओ से व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर जो एच ओ की वैल्यू हो जाएगी इसका मान हो जाएगा सात सेंटीमीटर। और क्या दिया गया है, तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि बिंब किसी 18 सेंटीमीटर फोकस दूरी के, यानी यहाँ पर जो अवतल दर्पण है इसकी फोकस दूरी दी गई है और फोकस दूरी को हम स्मॉल एफ से व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर इसकी फोकस दूरी क्या होगी, इसकी जो फोकस दूरी होगी वह ऋणात्मक में होगी। देखिए हम प्रकाश के किरण के विपरीत दिशा में चल रहे हैं, पी बिंदु से हम सभी दूरी को मापेंगे और प्रकाश की किरण की विपरीत दिशा में चल रहे हैं, तो ये जो दूरी होगी यही दूरी कहलाएगी फोकस दूरी और इसका मान दिया गया है 18 सेंटीमीटर। और यहाँ पर क्या दिया गया है, तो देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि फोकस दूरी के अवतल दर्पण से 27 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है। क्या रखा है, बिंब रखा है, यानी हमारा जो वस्तु है वह रखा है। तो यहाँ पर u की वैल्यू दी गई है और इसका मान है माइनस सत्ताईस सेंटीमीटर। अब यहाँ पर हमसे पूछा क्या जा रहा है, तो यहाँ पर हमसे यही पूछा जा रहा है कि दर्पण से कितनी दूरी पर किसी पर्दे को रखा जाए। देखिए पर्दे की बात इसलिए की जा रही है कि पर्दे पर प्रतिबिंब बनेगा, तो दर्पण से कितनी दूरी पर पर्दे को रखा जाए कि स्पष्ट प्रतिबिंब प्राप्त हो, यानी यहाँ पर हमें v की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, हम दर्पण का सूत्र इस्तेमाल करेंगे। और दर्पण का सूत्र क्या होता है, तो देखिए जो दर्पण का सूत्र होता है इसका मान होता है one upon F is equal to one upon V plus one upon U. क्या कैलकुलेट करना है, v की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो v वाले टर्म को हम एक तरफ करेंगे, तो यहां से वैल्यू हो जाएगी one upon V is equal to one upon F minus one upon U. अब इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट करेंगे। तो यहां से देखिए f की वैल्यू कितनी है, इसका मान है माइनस अट्ठारह सेंटीमीटर, तो यहां से लिखेंगे माइनस एक बटे अट्ठारह। अब यहाँ पर देखिए माइनस u की वैल्यू कितनी है, इसका मान है सत्ताईस सेंटीमीटर, तो यहाँ पर प्लस सत्ताईस हो जाएगा, यानी यहाँ पर प्लस एक बटे सत्ताईस हो जाएगा और ये हो जाएगी वन अपॉन वी की वैल्यू।
अब यहाँ पर इसी को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वन अपॉन वी की वैल्यू हो जाएगी one upon v is equal to one upon twenty seven minus one upon eighteen. अब सत्ताईस और अट्ठारह का यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे तो इसका जब हम एलसीएम लेंगे तो इसका मान हो जाएगा चौवन। अब यहाँ पर देखिए सत्ताईस दुना चौवन और अट्ठारह तिया चौवन, तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी और जब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी माइनस एक बटे चौवन। और ये किसकी वैल्यू है? ये यहाँ पर वन अपॉन वी की वैल्यू है। तो यहाँ से अगर हम v की वैल्यू को निकालेंगे तो v की वैल्यू हो जाएगी माइनस चौवन सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से अगर हम यहाँ पर जो दर्पण का ध्रुव है यानी जो P बिंदु है, P बिंदु से अगर हम चौवन सेंटीमीटर की दूरी पर पर्दे को रखेंगे तो हमारा प्रतिबिंब बन जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने v की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। लेकिन अभी हमारा प्रश्न हल नहीं हुआ है। अभी क्या करना है, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि प्रतिबिंब की प्रकृति ज्ञात कीजिए। अब प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होगी, तो यहाँ पर हमने कौन सा लेंस इस्तेमाल किया है, अवतल लेंस इस्तेमाल किया है। तो जो बनने वाला प्रतिबिंब होगा वो कैसे बनेगा, देखिए यहाँ पर जो प्रकाश की किरणें हैं जिस बिंदु पर काट रही हैं उसी बिंदु पर प्रतिबिंब बनेगा। तो ये पहली प्रकाश की किरण है और ये दूसरी प्रकाश की किरण है और यहाँ पर इसी बिंदु पर काट रही हैं, यानी कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इस बिंदु पर काट रही हैं, तो यहाँ पर काट रही हैं तो यहीं पर प्रतिबिंब बन जाएगा। अब यहाँ पर प्रकाश की किरणें अपने आप काट रही हैं तो बनने वाला प्रतिबिंब क्या होगा, बनने वाला जो प्रतिबिंब होगा वह एक वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा। अब यहाँ पर प्रतिबिंब बन कैसा रहा है, तो प्रतिबिंब यहाँ पर उल्टा बन रहा है, तो ये हो गई प्रतिबिंब की प्रकृति। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें प्रतिबिंब की साइज ज्ञात करना है। तो साइज हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो इसके लिए आवर्धन क्षमता का सूत्र इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें दर्पण की आवर्धन क्षमता को ज्ञात करना है और आवर्धन क्षमता के लिए सूत्र होता है m is equal to H I upon H O is equal to minus V upon U. अब इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें एच आई की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, यानी प्रतिबिंब की साइज को ज्ञात करना है। तो यहाँ से हम एच आई की वैल्यू को ऐसे ही उतार देंगे और यहाँ पर हम एच ओ की वैल्यू को लिखेंगे। इसका मान कितना है, इसका मान यहाँ पर दिया हुआ है सात सेंटीमीटर, यानी जो बिंब है इसकी जो ऊंचाई है इसका मान है सात सेंटीमीटर, यहाँ पर इसे हम लिख देंगे। और यहाँ पर माइनस लिखा हुआ है तो माइनस लगा देंगे और v की वैल्यू को लिखेंगे। तो v का मान अभी आपने कैलकुलेट किया है माइनस चौवन सेंटीमीटर। अब यहाँ पर u की वैल्यू को लिखेंगे और u का मान है माइनस सत्ताईस सेंटीमीटर, तो इसे भी हम ऐसे उतार देंगे। अब यहाँ पर देखिए माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, सत्ताईस से ये चौवन कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे मान हो जाएगा दो। अब यहाँ पर देखिए यहाँ से एच आई की वैल्यू हो जाएगी, देखिए सात का इस टर्म में गुणा हो जाएगा तो यहाँ पे माइनस दो गुणे सात हो जाएगा। तो यहाँ से एच आई की वैल्यू हो जाएगी H I is equal to minus चौदह सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से जो बनने वाला प्रतिबिंब होगा, इसका जो आकार हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा माइनस चौदह सेंटीमीटर। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर इस प्रश्न में ये कहा जा रहा है कि पाँच सेंटीमीटर लंबा कोई बिंब बिंब मतलब वस्तु 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी अभिसारी लेंस से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है। प्रकाश किरण आरेख खींचकर बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति, साइज़ तथा उसकी प्रकृति ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पर हम किरण आरेख खींच लेते हैं कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर हमने किरण आरेख खींच लिया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो हमारा लेंस है, वह एक अभिसारी लेंस है। और अभिसारी लेंस हम किसे कहते हैं? अभिसारी लेंस हम एक उत्तल लेंस को कहते हैं। तो यहाँ पर हमने किरण आरेख के द्वारा खींच दिया कि वस्तु कहाँ है और प्रतिबिंब कहाँ है। तो देखिए, जो वस्तु होगा, वह लेंस के सामने रखा होगा। तो ये हो गया आपका वस्तु। और यहाँ पर जो प्रकाश की किरणें हैं, देखिए पहले प्रकाश की किरण है और यहाँ पर ये पहले प्रकाश की किरण फोकस बिंदु से होकर के जाएगी और दूसरे प्रकाश की किरण प्रकाशिक केंद्र से होकर के जाएगी। तो ये दोनों किरणें जिस बिंदु पर आपस में काटेंगी, वहीं पर वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा। तो ये हो जाएगा प्रतिबिंब की स्थिति। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या क्या चीज़ें दी गई हैं, सबसे पहले हम उसे नोट करते हैं। तो यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि पाँच सेंटीमीटर लंबा कोई बिंब बिंब मतलब वस्तु, और वस्तु की जो लंबाई है वह पाँच सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर वस्तु की लंबाई या ऊंचाई जो भी कह दीजिए, इसे हम एच ओ से व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर एच ओ की वैल्यू पाँच सेंटीमीटर हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए और क्या कहा जा रहा है। तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि बिंब 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के, यानी ये जो आपने लेंस लिया है, इसकी फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर हो जाएगी। अब फोकस दूरी कहाँ से कहाँ तक दूरी होगी? ये हो जाएगा मुख्य फोकस बिंदु और ये हो जाएगा प्रकाशिक केंद्र। तो प्रकाशिक केंद्र से अगर हम मुख्य फोकस बिंदु के बीच की दूरी को ज्ञात करें तो वही हो जाएगी फोकस दूरी। और फोकस दूरी को हम स्मॉल एफ़ से व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर स्मॉल एफ़ की वैल्यू हो जाएगी 10 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर देखिए और क्या कहा जा रहा है। फोकस दूरी के किसी अभिसारी लेंस से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा हुआ है। क्या रखा हुआ है? बिंब, यानी वस्तु। अब वस्तु की दूरी को हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो इस दूरी को भी हम ओ बिंदु से लेकर के ज्ञात करेंगे, यानी ओ बिंदु से लेकर के जहाँ तक वस्तु रखा हुआ है, वहाँ तक की दूरी को ज्ञात करेंगे। तो इसे किससे व्यक्त करते हैं? इसे हम स्मॉल यू से व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर स्मॉल यू की वैल्यू हो जाएगी 25 सेंटीमीटर। अब आप सोच करके बताइए कि यहाँ पर ये जो दूरी दी गई है, इसे हम धनात्मक लिखें या ऋणात्मक लिखें? तो देखिए, यहाँ पर इस बार हम इस ओ बिंदु से इधर चल रहे हैं, यानी बाईं तरफ़ चल रहे हैं। बाईं तरफ़ चलने का मतलब ये हो गया कि प्रकाश के किरण की विपरीत दिशा में चल रहे हैं। और जब हम प्रकाश के किरण की विपरीत दिशा में चलेंगे तो हमारा ये मान ऋणात्मक हो जाएगा। तो u की वैल्यू माइनस पच्चीस सेंटीमीटर हो जाएगी। और यहीं पर हमने f की वैल्यू को ज्ञात किया है तो इसका वैल्यू धनात्मक में है। क्यों है? क्योंकि प्रकाश के किरण की दिशा में हम चल रहे हैं तो ये वैल्यू धनात्मक में हो जाएगी। अब कहा क्या जा रहा है? तो यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि प्रकाश किरण आरेख खींचकर बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए। तो ये हो गया आपका वस्तु।
और यहाँ पर इस बिंदु पर दोनों प्रकाश की किरणें एक दूसरे को काट रही हैं तो ये हो गई आपकी प्रतिबिंब। तो यहाँ पर इस प्रकार से प्रतिबिंब का निर्माण हो गया और ये हो गया आपका किरण आरेख। अब हमें ज्ञात क्या करना है? प्रतिबिंब की स्थिति को ज्ञात करना है। तो स्थिति को हम कैसे ज्ञात करेंगे? हम यहाँ पर लेंस का फार्मूला इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, लेंस का फार्मूला क्या होता है? तो लेंस का फार्मूला होता है one upon F is equal to one upon V minus one upon U. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम वन अपॉन वी के टर्म को एक तरफ़ लिखेंगे और बाकी के सभी टर्म को हम दूसरी तरफ़ लिख देंगे। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी one upon V is equal to one upon F plus one upon U. अब यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए एफ़ की वैल्यू कितनी है, इसका मान है दस सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एक बटे दस प्लस, अब यहाँ पर देखिए वन अपॉन यू लिखा हुआ है और यू की वैल्यू माइनस पच्चीस में दी है, तो यहाँ पर लिखेंगे एक बटे माइनस पच्चीस और ये किसकी वैल्यू हो जाएगी, ये यहाँ पर वन अपॉन वी की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ से इसे हम थोड़ा सा चेंज करके भी लिख सकते हैं, one upon V is equal to, देखिए यहाँ पर हो जाएगा एक बटे दस माइनस एक बटे पच्चीस। अब यहाँ पर दस और पच्चीस का हम एलसीएम लेंगे, तो यहाँ से देखिए जब इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा one upon V is equal to पच्चीस और दस, इसका एलसीएम कितना होगा, इसका एलसीएम यहाँ पर पचास प्राप्त होगा। अब यहाँ पर देखिए दस पचे पचास, तो यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी पांच, और पच्चीस दूना पचास, तो यहाँ पे वैल्यू हो जाएगी माइनस दो। तो यहाँ से वन अपॉन वी की वैल्यू हो जाएगी one upon V is equal to पांच में से दो घटाएंगे तो यहाँ पर तीन प्राप्त होगा, और यहाँ पर पचास हम ऐसे ही लिख देंगे। अब यहाँ से v की वैल्यू हो जाएगी v is equal to पचास बटे तीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब पचास में हम तीन से भाग देंगे तो यहाँ से v की वैल्यू हो जाएगी v is equal to सोलह दशमलव छह सात, और इसका मात्रक क्या होगा, तो देखिए जो इसका मात्रक होगा वह सेंटीमीटर में होगा, क्योंकि सभी मान सेंटीमीटर में है, तो इसका मात्रक भी हमें सेंटीमीटर में ही प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से आप मात्रक लिखना नहीं भूलिएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि ओ बिंदु से, यानी जो प्रकाशिक केंद्र है, प्रकाशिक केंद्र से जो बनने वाला प्रतिबिंब होगा, इसकी जो दूरी होगी यह हो जाएगी सोलह दशमलव छह सात सेंटीमीटर। अब यहाँ पर आप इस प्रतिबिंब को देखिए, ये प्रतिबिंब किस प्रकार का बन रहा है, तो ये जो प्रतिबिंब बन रहा है यह आपका उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है। और क्या बन रहा है, तो जो प्रतिबिंब बन रहा है वह एक वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है। क्यों बन रहा है? क्योंकि प्रकाश की किरणें अपने आप मिल रही हैं, और जब प्रकाश की किरणें अपने आप मिलती हैं तो बनने वाला प्रतिबिंब वास्तविक होता है। अब यहाँ पर हमें प्रतिबिंब की साइज को ज्ञात करना है, तो साइज हम कैसे ज्ञात करेंगे, इसके लिए हम आवर्धन क्षमता ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, जब हम लेंस का आवर्धन ज्ञात करते हैं तो इसके लिए फार्मूला होता है m is equal to H I upon H O, और यहाँ पर वैल्यू हो जाता है is equal to V upon U. यहाँ पर एच आई क्या है, एच I यहाँ पर प्रतिबिंब की ऊंचाई है और एच ओ यहाँ पर वस्तु की ऊंचाई है, जिसका मान दिया गया है पांच सेंटीमीटर। अब इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ से एच I की वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है। क्या पूछा जा रहा है? प्रतिबिंब की साइज पूछी जा रही है, यानी कितनी ऊंचाई का प्रतिबिंब बन रहा है। तो इसे हम ऐसे ही उतार देंगे। अब यहाँ पर देखिए एच ओ का मान कितना है, इसका मान है पांच सेंटीमीटर। तो यहाँ पर इस वैल्यू को हम लिख देंगे। अब यहाँ पर वी की वैल्यू को पुट करेंगे तो वी का मान यहाँ पर दिया गया है सोलह दशमलव छह सात या पचास बटे तीन। तो यहाँ पर v की वैल्यू को हम पचास बटे तीन के टर्म में लिख देंगे। और u की वैल्यू कितनी है, u का मान यहाँ पर माइनस पच्चीस दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम माइनस पच्चीस लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए सभी टर्म को हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ से जब कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से हमें एच I की वैल्यू मिल जाएगी, H I is equal to, देखिए पांच का यहाँ पे गुणा हो जाएगा तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी पांच गुणे। अब यहाँ पर देखिए ये जो तीन लिखा हुआ है इसे हम हर में लेकर के आएंगे तो यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा पचास बटे तीन गुणे पच्चीस, और यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा हुआ है तो इसे लगाना हम नहीं भूलेंगे। अब यहाँ पर कुछ कैंसिल हो रहा है, देखिए पच्चीस से पचास कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पे मान दो हो जाएगा। तो यहाँ से एच I की वैल्यू हो जाएगी H I is equal to, यहाँ पर देखिए पांच गुणे दो दस, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस दस बटे तीन। अब यहाँ पर दस में हम तीन से भाग देंगे तो यहाँ से मान कितना होगा, देखिए यहाँ से एच I की वैल्यू हो जाएगी माइनस थ्री पॉइंट थ्री, और इसका मान किसमें आएगा, तो इसका जो मात्रक होगा यह मात्रक सेंटीमीटर में हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने प्रतिबिंब की साइज को यानी प्रतिबिंब की ऊंचाई का प्राप्त हो रहा है उसे भी कैलकुलेट कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर दिया गया है कि कोई डॉक्टर एक दशमलव पांच डायोप्टर क्षमता का संशोधक लेंस निर्धारित करता है। लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए, क्या निर्धारित लेंस अभिसारी है, यानी यहाँ पर यह भी पूछा जा रहा है कि लेंस किस प्रकार का है। तो यहाँ पर क्या क्या चीजें दी गई हैं उसे सबसे पहले हम नोट करेंगे। तो यहाँ पर लेंस की क्षमता दी गई है और लेंस की क्षमता को हम कैपिटल पी से व्यक्त करते हैं और इसका मान है एक दशमलव पांच डायोप्टर। तो इस वैल्यू को हम यहाँ पर नोट करेंगे। अब यहाँ पर और क्या दिया गया है, तो देखिए यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि लेंस की फोकस दूरी क्या होगी। तो यहाँ पर स्मॉल एफ की वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए अगर हमें लेंस की क्षमता को ज्ञात करना हो तो इसे हम कैसे ज्ञात करते हैं, तो इसके लिए फार्मूला होता है, यानी लेंस की क्षमता का फार्मूला होता है एक बटे फोकस दूरी। अब यहाँ पर देखिए हमें यहाँ पर फोकस दूरी को ज्ञात करना है तो इसके लिए फार्मूला हो जाएगा F is equal to one upon P. अब इसी फार्मूले में हम मान को पुट कर देंगे। तो यहां से देखिए यहां से F की वैल्यू हो जाएगी एक बटे P की वैल्यू कितनी है एक दशमलव पांच, तो यहां पर एक दशमलव पांच लिख देंगे। अब यहां पर देखिए यहां पर जो डायोप्टर दिया गया है यह क्या है, लेंस की क्षमता है। तो अगर लेंस की क्षमता डायोप्टर में दी गई हो तो फोकस दूरी मीटर में हो जाती है। तो यहाँ पर इसके मात्रक को हम लिखना नहीं भूलेंगे, तो इस प्रकार से इसका मात्रक मीटर में हो जाएगा।
अब यहाँ पर देखिए, एक में हम एक दशमलव पांच से भाग देंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी f is equal to, देखिए यहाँ ऊपर हम दस लिख देंगे और नीचे हम पंद्रह लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए पांच दूना दस, पांच तिया पंद्रह और इसकी वैल्यू मीटर में हो जाएगी। तो यहाँ से f की वैल्यू हो जाएगी f is equal to zero point six six और इसका मात्रक किसमें आएगा, तो इसका मात्रक हो जाएगा मीटर में। तो इस प्रकार से जो फोकस दूरी होगी इसका मान हो जाएगा f is equal to zero point six six metre. अब यहां पर देखिए हमसे ये कहा जा रहा है कि क्या निर्धारित लेंस अभिसारी है, यानी ये जो लेंस की फोकस दूरी है इसी की सहायता से हमें बताना है कि लेंस किस प्रकार का है। तो फोकस दूरी किसमें प्राप्त हुई है, फोकस दूरी धनात्मक में प्राप्त हुई है। अब अगर फोकस दूरी धनात्मक में प्राप्त होगी तो कौन सा लेंस होगा, तो यहां पर उत्तल लेंस प्राप्त होगा। अब आपको मालूम है कि उत्तल लेंस को हम अभिसारी लेंस भी कहते हैं। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा लेंस होगा वह उत्तल लेंस होगा या अभिसारी लेंस होगा। तो इस प्रकार से यहां पर हमने इस प्रश्न को हल कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि किसी समतल दर्पण में वस्तु तथा उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी 15 सेंटीमीटर है, वस्तु दर्पण से कितनी दूरी पर है। तो देखिए यहाँ जो कुछ भी कहा जा रहा है उसे हम एक चित्र के माध्यम से समझेंगे और चित्र में स्थिति कुछ इस प्रकार की है। देखिए यहाँ पर हमने एक समतल दर्पण ले लिया है, समतल दर्पण के सामने हमने एक वस्तु को रख दिया है। अब यहाँ पर देखिए समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब का निर्माण होता है वह दर्पण के पीछे होता है और आभासी होता है। अब यहाँ पर देखिए हमसे ये कहा जा रहा है कि दर्पण में जो प्रतिबिंब बन रहा है और जो वस्तु रखा हुआ है इनके बीच की जो दूरी है वह 15 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर हमें ज्ञात क्या करना है, यहाँ पर हमें ये ज्ञात करना है कि दर्पण वस्तु से कितनी दूरी पर है या वस्तु दर्पण से कितनी दूरी पर है। तो देखिए यहाँ पर हमें मालूम है कि अगर समतल दर्पण हो तो समतल दर्पण से जितनी दूरी पर वस्तु रखा होता है उतनी ही दूरी पर प्रतिबिंब का निर्माण होता है, यानी जितनी दूरी पर वस्तु होगा उतनी दूरी पर प्रतिबिंब का निर्माण होगा। तो इस दूरी को हम कुछ मान लेते हैं। तो यहाँ पर दर्पण से जो वस्तु की दूरी है इसे हम x सेंटीमीटर मान लेंगे। तो यहाँ पर आप क्या जानते हैं, इस दर्पण से x सेंटीमीटर की दूरी पर ही प्रतिबिंब का निर्माण होगा। तो यहाँ पर इस दूरी को हम नोट करेंगे, यानी x centimetre plus x centimetre, और इसका मान कितना हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा 15 सेंटीमीटर। अब यहां पर देखिए यहां पर 2x की वैल्यू हो जाएगी 15 सेंटीमीटर। तो यहां से x की वैल्यू कितनी होगी, तो यहां से अगर हम x की वैल्यू को ज्ञात करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी पंद्रह बटे दो सेंटीमीटर। तो यहां से x की वैल्यू हो जाएगी सात दशमलव पांच सेंटीमीटर।
तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो समतल दर्पण है, इस समतल दर्पण के सामने जो वस्तु की दूरी है, इसकी दूरी हो जाएगी सात दशमलव पांच सेंटीमीटर, यानी ये जो दूरी होगी ये दूरी हो जाएगी सात दशमलव पांच सेंटीमीटर। अब अगर इसी प्रश्न में आपसे ये पूछता कि दर्पण से प्रतिबिंब कितना दूर होगा, तो प्रतिबिंब भी सात दशमलव पांच सेंटीमीटर ही दूर होगा, क्योंकि जितनी दूरी पर वस्तु होगा उतनी ही दूरी पर प्रतिबिंब का निर्माण होगा। तो इस प्रकार से हमने इस प्रश्न को हल कर लिया।